बोलिवुड की होट एंड ब्यूटिफुल एक्टरेश श्रध्धा कपूर अपनी आने वाले फिल्म रॉकॉण के प्रमोशन ने काफी बिजी है और अब इंस्टाग्राम के जरिये श्रध्धा ने अपने एक और खुशी जाहिर की है श्रध्धा ने कहा कि वो एक फिल्म जो दाउद इबराहिम की बेहन हसीना पारकर की लाइफ के उपर बेज़्ड है उसमें काम करेंगी इस फिल्म में हसीना पारकर की 17 से 40 साल तक की जिन्दगी के बारे में बताया जाएगा हसीना पारकर जो की एक महिला डौन थी खबर ये भी है कि बॉलिवुड निर्देशक अपूरु लाख्या करीब दो साल से इस फिल्म की कहानी के उपर काम कर रहे हैं यही नहीं शुरद्धा इस फिल्म में अंडरवर्ड दौन दाउद इबराहिम की बहन हसीना पारकर का किरदार सेलवर स्क्रीन पर निभाती नजर आ सकती है और इस फिल्म की शूटिंग मुम्बई में शुरू की जाएगी साथ ही कहा जा रहा है कि पहले इस फिल्म में सोनाक्षी इस रोल को निभाने वाली थी लेकिन बाद में सोनाक्षी ने इस रोल के लिए मना कर दिया